हेलो फ्रेंज, ओर्डिनो कॉम्पोटेबल मॉडूर वीडियो सीरीज में आज मैं SCSR04 अल्टरसोनिक डिस्टेंस सेंसर के बारे में बात करूँगा और बताँगों कि इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं ओर्डिनो को साथ, so let's start learning by doing इसकी वर्किंग बहुत ही सिंपल है, यह एक अल्टरसाउंड वेप इमिट करती है 40 kHz की, जो कि air में ट्रैवल करती है, अगर कोई object या obstacle आता है इन अल्टरसाउंड वेप के रास्ते में तो यह वेप रिफ्लेक्ट हो जाती है, और हम module के receiver से इन रिफ्लेक्टर वेप को रिस 340 मीटर पर सेकेंड और 0.034 सेंटी मीटर पर माइक्रो सेकेंड होती है, और हम distance को पर स्पीड इन टू टाइम के फार्मला लगा कर distance मिज़र कर लेंगे दोस्तो इस module में एक transmitter है, जिससे हम sound wave transmit करते हैं, और यह है एक receiver है, जो R से indicate है, इससे हम अपने रिफ्लेक्टर sound wave को receive करते हैं, और कुछ control circuits हैं दोस्तो इस particular module SCSR04 से हम 2 cm to 400 cm तक मिज़र कर सकते हैं, दोस्तो इस module की working voltage DC 5 volt है, working current 15 mAh है, और इसकी working frequency 14 kHz है, minimum range 2 cm, maximum range 4 m, और इसकी measuring angle 15 degree है दोस्तो मैं इसके pin connections के बारे में बता देता हूँ, BCC को हम 5 volt DC power supplies connect करेंगे, ground को ground से, और इस trigger pin को as a input, और इस eco pin को as a output connect करेंगे दोस्तो मैं आपको code के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, यहाँ पर दो pin declare करेंगे, जो कि trigger और eco pin से connected होंगे मैं आपने 9 और 10 यूज़ कर रहा हूँ, आप को इस अभी यूज़ कर सकते हैं, उसके बार दो flow declare करेंगे, deviation और distance, जो कि हमारे sound wave की length को hold करने के लिए यूज़ करेंगे फिर हम trigger pin को as a output कर रहा है, eco pin को input और serial communication स्टार्ट कर रहा है फिर loop में सबसे पहले दोस्तों हम इस trigger pin को 2 microsecond के लिए low करेंगे, ताकि में ensure हो जाए कि जो हमारी transmitter हो कोई wave पाहले सब जनरेट नहीं कर रहा है, फिर उसके वाज इस trigger pin को high करेंगे 10 microseconds के लिए, इस 10 microseconds के time interval में मार ट्रांस्मीटर एक r cycle की sound wave जनरेट करेगा, जो कि air मे travel कर गी, अगर कोई object या optical उसके रास्ते में आता है, तो वो उसे reflect होके आपिस आगी module की तरफ, जो कि हम अपने इस eco pin से receive कर लेंगे, और दोस्तों हम pulse in function यूज कर रहे हैं, इस pulse in function की खासियत आए कि या, जब तक pulse को read करेगा, तब तक उस pin को high रखेगा, नहीं तो low कर दे और यहां एक काम और करता है, जब तक यह particular pin high रहेगा, तब तक को यह समय count कर लेता है, उस समय को हम इस division में, division जो variable हमने define के तो उसमें store कर लेंगे, फिर यह distance to time का formula लगाके distance count कर लेंगे, दोस्ते हम इसलिए divide कर रहे हैं, क्योंकि जो मारा time में वो दो बार count हो जा रहा है, एक बार जब sound travel कर रहा था, एक बार जो bounce back आये, तो यह इसलिए के हाँ पर दो बार यह count हो रहा है, इसलिए हम दो से divide करेंगे, दोस्तों का pulse in function बार जादा आप जानना चाहते हैं, तो आप audio के reference page देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर pulse in function के बारे में पुरा description है, यह pulse को read कर high यह low, यह तब तक high रहता है, जब तक कि pin पे कोई भी pulse receive हो रही है, जैसे pulse receive होना बंद हो जाता है, यह low हो जाता है, और यह function जितनी दे तक pulse receive हुआ, उतनी दे तक का time भी count कर लेता है, और यह work करता है 10 microsecond to 3 minute की length के लिए, दोस्तों इसका जो syntax है, इसमें दो argument यह लेता ह एक pin, कौन से pin पे हम pulse को receive कर रहे हैं, और इसकी value, मतलब वो active high pulse है, active low pulse है, और यह तीसरा optional होता है, इसमें हम इसके time out की value भी डा सकते हैं और शुट खढ़ए, और शुट सब्सक्राइब कर दोना सकते हैं। झाल, झाल, झाल